Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar इन दिनों समाधान यात्रा पर हैं और दूसरी तरफ 7 जनवरी से Bihar में जातीय जनगणना भी शुरू हो गई है, जहां सीएम nitish kumar जातीय जनगणना को अपनी उपलब्धि बता रहे हैं, तो वहीं बीजेपी उन पर लगातार हमलावर है और उन पर झूठ बोलने का आरोप लगा रही है। ताजा मामले में Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम और बीजेपी के राज्यसभा सांसद sushil modi ने जातीय जनगणना को लेकर सीएम nitish kumar पर करारा हमला बोला है। उन्होंने कहा कि जातीय जनगणना का फैसला NDA सरकार का था और महागठबंधन का नहीं। साथ ही उन्होंने डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव से सवालिया लहजे में पूछा कि क्या तेजस्वी यादव बताएं कि इसे लागू करने में 7 महीने की देरी क्यों हुई।
कहाँ विरोध किया हमने? जिस मंत्रिमंडल में बीजेपी शामिल थी उसी ने तो फैसला किया। उस मंत्रिमंडल में क्या राष्ट्रीय जनता दल शामिल था, कांग्रेस शामिल थी? 2 जून 2022 को Bihar के मंत्रिपरिषद ने जो फैसला किया उसमें भारतीय जनता पार्टी के भी मंत्री शामिल थे और हम ही लोगों के समर्थन देने के बाद ये caste census का निर्णय हुआ। तो बीजेपी जातीय जनगणना के पक्ष में थी, जनगणना के पक्ष में है। केंद्र ने इतना कहा कि केंद्र के लिए संभव नहीं है जातीय गणना कराना। ये चिदम्बरम साहब ने भी पहले कह दिया था 2010 के अंदर। हाँ, राज्य कराना चाहे तो करा सकता है। कर्नाटक ने किया जातीय गणना, तेलंगाना ने किया, Bihar भी कर रहा, और भी कोई राज्य चाहे तो ये राज्य पर निर्भर करता है कि वो कराना चाहता है कि नहीं कराना चाहता है। लेकिन इसकी रिपोर्ट सार्वजनिक होगी कि नहीं होगी मुझे संदेह है।
वहीं तेजस्वी यादव ने बीजेपी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी गरीब विरोधी है, वो चाहती थी कि जाति आधारित जनगणना ना हो, इसके लिए उन्होंने पूरी ताकत लगा दी। राष्ट्रीय स्तर पर जाति आधारित गणना कराने को लेकर हम लोग प्रधानमंत्री से भी मिलने गए थे, हालांकि बातचीत नहीं बनी।
बहुत ही ऐतिहासिक काम की शुरुआत आज होने जा रही है और आप लोग तो जान ही रहे, इसका निर्णय जो है बहुत पहले हो गया था और हम लोगों का आदरणीय लालू जी का ये पहले से ही मांग रहा है, जिसको लेकर के हम लोग सड़क पर भी उतरे थे और लालू जी के रहते हुए यूपीए की सरकार ने, मनमोहन जी की सरकार ने ये कराया भी था। कास्ट बेस्ड सर्वे जो सेंसस जो है वो कराया गया था, उसमें सारी चीज़ें थी, लेकिन बाद में भाजपा के लोगों ने इसको डेटा को करप्ट बता दिया। उसके बाद से हम लोग, आप लोगों ने देखा होगा विधानसभा में भी जब हम नेता विरोधी दल थे तो हमने प्रस्ताव रखा था, प्रधानमंत्री जी से भी मिलके आए थे। उस समय माननीय मुख्यमंत्री जी का भी हम लोगों को सहयोग मिला और हम लोग सब लोग मिल करके आए और भारत सरकार से मांग कर रहे थे कि पूरे देश में जो है ये होना चाहिए। तो आप जान ही रहे हैं भाजपा जो है गरीब विरोधी है, ये लोग नहीं चाहते थे कि जाति जनगणना जो है वो हो। पूरी कोशिश इन लोगों ने की कि किसी भी प्रकार से जो सही आंकड़े हैं लोगों के पास पेश ना हो सके।
बता दें कि तेजस्वी यादव और सीएम nitish kumar पिछले साल पीएम नरेंद्र मोदी से भी जातीय जनगणना कराने के संबंध में मिले थे। हालांकि तब nitish kumar बीजेपी के NDA गठबंधन में थे और बीजेपी के साथ मिलकर Bihar में सरकार चला रहे थे। अब जब उन्होंने बीजेपी से नाता तोड़ा और NDA से अलग होकर आरजेडी के साथ हाथ मिला लिया, तब उन्होंने महागठबंधन बनाकर सरकार बना ली। अब जातीय जनगणना शुरू कर दी। इसी बात पर sushil modi ने महागठबंधन पर निशाना साधा है।